कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने आज प्रेस वार्ता करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला और कहा, पुलवामा हमले के आरोपी एक आतंकवादी जैश ए मोहम्मद के युसूफ चोपन को बेल क्यों दी गई? आपको बता दें कि दिल्ली की अदालत ने बेल दी है। इसको लेकर पवन खेड़ा ने सवाल उठाए और उन्होंने कहा, एनआईए चार्जशीट दाखिल नहीं कर पाई थी, इसके चलते आतंकी जैश ए मोहम्मद के युसूफ चोपन को जमानत दी गई। इसको लेकर पवन खेड़ा ने केंद्र सरकार पर सवाल उठाया। ये सुनाते हैं आपको पवन खेड़ा ने क्या कुछ कहा।
देश को दहला देने वाले पुलवामा पर हुए आतंकी हमले, जिसमें हमारे 40 जवान सीआरपीएफ के शहीद हो गए थे, उस हमले को ये देश कभी भुला नहीं सकता। वो देश की आत्मा पर हमला था। इस साल 2020 14 फरवरी एक साल हुआ ही था। अभी दो दिन पहले, तीन दिन पहले जो एक आरोपी था जैश ए मोहम्मद का आतंकवादी युसूफ चोपन, उसको दिल्ली की एक अदालत ने बेल दे दी। बेल क्यों दी? क्योंकि एनआईए चार्जशीट यानी कि आरोप पत्र दायर नहीं कर पाई। इसके चलते जैश ए मोहम्मद के आतंकी युसूफ चोपन की जमानत हो गई। अमित शाह साहब, मोदी जी, दम भरते हो आप राष्ट्रवाद का। 40 हमारे शहीद हुए जवान जिनकी फोटो लगा लगा कर आप पूरे चुनाव में, पूरे देश में घूमते रहे, उनके परिवार का चेहरा अब आपके सामने नहीं आया, आपको दिखाई नहीं दिया। ये वही जैश ए मोहम्मद है जिसने कंधार किया, जिसने पार्लियामेंट पर हमला किया, जिसने कई कई हमलों को अंजाम दिया। ये वही कंधार है जिसके, जिसमें आप आतंकवादियों को छोड़ने भी गए थे। जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी को आप बेल होने दे रहे हैं और फिर भी आप अपने आप को राष्ट्रभक्त मानते हैं। ये इससे बड़ा देशद्रोह और क्या हो सकता है?